Hello everyone, I hope you all are well. Welcome back again बेटा। तो आज हम डिस्कस करेंगे आपकी एक्सरसाइज 6.2 6.2 question number first. Question number first आपका क्या कह रहा है, write the measures of the angles given below. जो आपको नीचे एंगल दिए हुए हैं उनकी मेजरमेंट फाइंड करनी है with the help of this protractor. This is called protractor और अपने वर्ड्स में बोले तो इसको डी बोलते हैं बेटा। हम क्या बोलते हैं, डी। तो बेटा जो ये मीटिंग पॉइंट है, this is called vertex. इस वर्टेक्स को जो तुम्हारे एंगल बनाए हुए हैं उसके वर्टेक्स से दो लाइन सेगमेंट का, दो रे का जो मीटिंग पॉइंट है उस पर कोइंसाइड कराना है। तो देखो बेटा यहाँ से इसको इससे कोइंसाइड कराया, ध्यान से देखना, ये मीटिंग पॉइंट इसके मीटिंग पॉइंट के साथ कोइंसाइड हो गया, तो ये वाली लाइन कहाँ जा रही है, 90 डिग्री पे। कहाँ जा रही है, 90 डिग्री पे। हमेशा ऊपर वाले जो एंगल हैं बेटा, सॉरी ऊपर वालों को नहीं देखना, नीचे वाले जो एंगल हैं ये लिखे हुए नीचे, इनको देखना है। तो कहाँ गया हुआ है, 90 पे, तो इसकी, इसका आंसर क्या आ गया, 90 डिग्री। <coughs> बी पार्ट देखना बेटा, सेम तरीके से this is a vertex point, vertex point को वर्टेक्स पॉइंट से क्या कराया, कोइंसाइड। अब देखो कितना आ रहा है, this is 50, 50 के बाद देखो 51, 52, 53, 54, this is 55। कहाँ जा रही है ये लाइन, 55 पे, तो आंसर क्या आ गया, 55 डिग्री। ऐसे ही इसको करेंगे बेटा, मैंने क्या बताया, नीचे वाला देखना है, ऊपर वाला नहीं देखना, ध्यान से देखना। ये आपका कोइंसाइड और मैंने क्या बताया, नीचे वाला, ठीक है, नीचे वाला, लेकिन यहाँ काम नहीं करेगा। रीज़न, इसको अगर आप घुमाओगे, इसको घुमाओगे तो ये फिगर आपकी टेढ़ी मेढ़ी दी हुई है, ध्यान से देखना बेटा, जो 90 डिग्री से बड़ा होगा, 90 डिग्री से बड़ा होगा वो वाला एंगल इस साइड बनेगा। और ऐसे टेढ़ी मेढ़ी फिगर है तो ध्यान से देखना बेटा, ये 90 से छोटा है और 90 से छोटे वाले में देखना क्या काउंट होगा यहाँ पे, 60 डिग्री। तो ये क्या आ गया, 60 degree. Now move to our last part. Last part आपका क्या आ गया, यहाँ से ध्यान से देखना बेटा, ये coincide point, vertex point, vertex पे वर्टेक्स को रखा तो यहाँ पे देखो बेटा कितना आ गया, 130। ध्यान से देखना, नीचे वाला देखना है 130, तो कितना आ गया, 130 degree. Now move to our question number second. Question number second आपका क्या रहा है, क्या कह रहे हैं, construct the following angles using a protractor. आपको इन एंगल्स को बनाना है with the help of this protractor. तो शुरू करते हैं बेटा, कैसे बनाते हैं ध्यान से देखना। आर ई एस टी, सबसे पहले आपने क्या करना है, सबसे पहले draw a line, draw a straight line, एक सीधी लाइन ड्रॉ की, सीधी लाइन ड्रॉ करके उस पर उसका जो ये मीटिंग पॉइंट, इनिशियल पॉइंट है, उस पॉइंट पे आपने इस मीटिंग पॉइंट को रखना है। रखा, अब ध्यान से देखना बेटा कितने का बनाना है, 40 डिग्री। तो 40 कहाँ दिख रहा है, मैंने बोला नीचे वाले, नीचे वाला 40 कहाँ है, ये रहा, इसके ऊपर देखना कहाँ पे, ये रहा, यहाँ डॉट लगा दो, डॉट से इस डॉट को क्या कर दो, ज्वाइन, इनिशियल वाली को इससे क्या कर दो, ज्वाइन।
तो ये आपका बन गया बेटा 40 डिग्री और नाम क्या देना है? आर एस टी तो ये मान लो आर, ये आपका एस, ये आपका टी। तो देखना बेटा ये आर एस टी क्या बन गया 40 डिग्री। ध्यान रखना बेटा मेन एंगल ये है जो बीच में रखा हुआ ना, ये नाम जहां आप एंगल बना रहे हो मीटिंग पॉइंट है वहां देना है, ठीक है। आगे है 115। सबसे पहले ड्रॉ अ स्ट्रेट लाइन, एक स्ट्रेट लाइन बनाई। स्ट्रेट लाइन के बाद क्या बनाना है 115। ध्यान रखना बेटा जो 90 डिग्री का एंगल होगा, ध्यान से देखो ये 90, 90 से छोटे आपके राइट हैंड साइड बनेंगे, 90 से छोटे आपके राइट हैंड साइड बनेंगे और 90 से बड़े आपके लेफ्ट हैंड साइड बनेंगे। देखना लेफ्ट हैंड साइड कहाँ है, ये वाली 115, 10 के बाद 5, 1 2 3 4 5, तो ये रही। तो यहाँ से कितना आ गया 115। बेटा ये तो 105 हुआ, ये 110, 110 के बाद 5 ये रहा, तो ये क्या बन गया आपका 115। इससे इसको क्या कर दो ज्वाइन, ठीक है। तो ये बन गया आपका 115। नाम क्या है ओ टी एम, तो इसको नाम दिया ओ, मीटिंग पॉइंट को नाम दिया टी और ये आपका M. Clear. Now move over next question, question number part number C. Part number C क्या है 75। सबसे पहले you have to draw a straight line, straight line आपने ड्रॉ की, उसके बाद 75, 90 से क्या है छोटा, तो कहाँ बनेगा राइट हैंड साइड, और राइट हैंड साइड कहाँ है ये वाली, this is 70, 70 से 5 बड़ा, ये रहा 75। तो इसको क्या कर दो ज्वाइन, इससे इसको क्या कर दिया ज्वाइन। ये आपका क्या आ गया, ध्यान से देखना बेटा, this is a, बीच में क्या है बी, तो ये आपका बी और यहाँ आपका सी। ये कितने का बन गया 75 degree. Now move to our next part, part number D, 110. Similarly, firstly we have to draw a straight line. This is your straight line. जो इसका इनिशियल पॉइंट है उस इनिशियल पॉइंट को इसका वर्टेक्स पॉइंट से क्या करो कनेक्ट। फिर बनाना है 110, 110 90 से बड़ा है, 90 से बड़ा लेफ्ट हैंड साइड, और लेफ्ट हैंड साइड कौन सी साइड है ये वाली साइड, तो बेटा 110 का ये रहा, नीचे वाले देखने हैं बेटा, ये रहा 110, इससे इसको क्या कर दिया ज्वाइन, ठीक है। तो ध्यान से देखना बेटा, this is M, this is N and this is O, ठीक है। इनसे इनको ज्वाइन करके ये वाला एंगल कितना बन गया आपका 110 degree. Next angle X Y Z is equal to 60। सबसे पहले you have to draw a straight line, बन गई बेटा स्ट्रेट लाइन। ये आपका इनिशियल पॉइंट इस पे रखना है। इसके बाद क्या बनाना है नाइन सिक्सटी डिग्री, सिक्सटी डिग्री कहाँ बनेगा 90 से छोटा है राइट हैंड साइड, ये रही राइट हैंड साइड कहाँ 60, ये रहा 60, इसके ऊपर देखो ये आपकी डॉट, ठीक है। तो ये क्या बन गया आपका 60 डिग्री।
ठीक है, इसको नाम दिया बेटा, ये आपका x, ये आपका y और यहाँ पे आपका z। ये कितना बन गया यहाँ से 60 degree. Next question, next part देखो बेटा, एस टी यू कितना 60 डिग्री। 60 डिग्री तो अभी आपने ड्रॉ किया है बेटा, सिमिलरली आप ड्रॉ कर सकते हो। ये 60 नहीं है बेटा, 165 है। यहाँ कितना है 165। तो ध्यान से देखना बेटा, सबसे पहले you have to draw a straight line. हो गई ड्रॉ स्ट्रेट लाइन। आपने पेंसिल से बनाना है बेटा, पेन कोई यूज़ नहीं करेगा। यहाँ से देखो, this is your vertex point, 165 90 से बड़ा है, तो 60 के बाद 65, 1 2 3 4 5 ये रहा। ठीक है, इससे इसको क्या कर दो, तो जो ये एंगल है ये आपका क्या बना 165। यहाँ से ये S, बीच में क्या है T, तो this is T and this is U। ठीक है, तो ये कितना बन गया 165 डिग्री। कितना बन गया 16।
Our next part, part.
Number G, part number G क्या कह रहे हैं, D E F is equal to 90 degree. Firstly we have to draw a straight line. This is your straight line and this is your vertex point. इस पे रखा 90 डिग्री कहाँ है बेटा, ये रहा 90 डिग्री, डॉट लगाई, इसको क्या करा दिया ज्वाइन। ठीक है, इसको क्या कर दिया ज्वाइन। तो ये आपका क्या बन गया बेटा 90 डिग्री। जो ये साइन होता है ये किसके लिए होता है 90 डिग्री के लिए। नाम क्या है बेटा, this is D, this is E and this is F. I hope it is clear to everyone. तो ये थी आपकी एक्सरसाइज 6.2 question number 1 and 2। Thank you so much.